आज में आप लोगों के साथ शेयर करने वाले हूं पीनट लट्टू की रेसिपी तो चली इसे बनाना शुरू करते हैं तो पहले गया स्कॉन कर लेंगे और पैन को गरम करने के लिए चुले पर पिठा देंगे पैन अच्छे से गरम हो चुका है अब इसमें हम डाल देंगे 100 ग्राम पीनट और इनको ड्राइ रोस्ट कर लेंगे तो देखिए पीनट अच्छे से रोस्ट हो चुका है अभी गया स्कॉप कर लेंगे और इसे ठंडा होने देंगे पीनट को हमने एक ठाली में ले लिया है और ये अच्छे से ठंडा हो चुके हैं अभी इनके छिलके को हम निकाल लेते हैं तो देखिए हमने पीनट के छिलके निकाल लिया है अभी इनको ग्राइंड कर लेते हैं तो देखिए हमने पीनट को तरदरा क्राइट करकर ले लिया है अभी इनसे हम लट्ट बनाना शुरू करेंगे तो यहाँ पर मैंने कड़ाई में ले लिया है 200 ग्राम दूद अभी गैस कौन कर लेते हैं और कड़ाई को छुले पर बिठा देगे और दूद को बॉयल कर लेंगे मीडियम फ्लेम पर तो देखें दूद में एक उबाला चुका है अभी इसमें हम डाल देंगे आधा कटोडी चीनी साथी में डाल देंगे क्रश्ट इलाइची और अभी चीनी को दूद के साथ अच्छी से मिला लेंगे और गाड़ा होने तक दूद को हम पकाएंगे तो दूद को हम ऐसे ही चलाते जाएंगे और साइट से मलाई को ऐसे ही दूद में मिलाते जाएंगे तो देखिए दूद पहले से जादा गाड़ा हो चुका है अभी इसमें हम डाल देंगे एक चमच घी तो दूद के साथ अच्छी से मिला लेंगे और इसे गाड़ा होने तक हम पकाएंगे तो जब तक दूद गारा हो रहा है तक हम ट्राइप फ्रूट्स को फ्राइ कर लेते हैं तो यहां पर मेने चुले में पैन को गरम करने के लिए पीठा दिया है पैन अच्छी से गरम हो चुका है अभी इसमें हम डाल देंगे एक चमच घी और खी को इच्छी से मेल्ट होने गी अच्छे से मेल्ट हो चुगा है अभी इसमें डाल देंगे एक बड़ा चमच किश्मेश चाथी ले डाल देंगे एक चमच काजू और इनको प्राइब कर लेंगे तो दीखिए हमारा ट्राइब रूस अच्छे से प्राइब हो चुका है अभी इनको हम डाल देते हैं दूद और बादम के मिक्शर में और इनको अच्छे से मिला लेंगे और देखिए गूद भी अच्छे से गाड़ा हो चुका है अभी गैस के प्लेंग को हाई कर देंगे तक कि ये अच्छे से सूख जाए और गाड़ा हो जाए तो दीखिए हमारा मिक्श्चर पिर्गल तियार है अभी गैस को आफ कर लेंगे और इसे ठंडा होने देंगे लट्डू का मिक्श्चर पूरी तरह से ठंडा हो चुका है अभी हम लट्डू बनाएंगे हाथ में हमने थोड़ा सा घीली लिया है अभी इसे अच्छे तरह से लगा लेंगे अभी लट्डू का मिक्श्चर हाथ में लेंगे और बोल हुमा के लट्डू बना लेंगे तो आपको जितने बेरी साइस का लट्डू बनाना है उसे हिसाब से आप हाथ में मिक्शर लेजेगा लट्डू का तो देखिए हमारा पहला वाला लट्डू बना लेते हैं इसे ही सारे लट्डू बना लेते हैं तो देखिए हमने सारे लट्डू बना लिया है अगर आप लोगों को ये वाली रेसिपी पसंद आया हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए बैल आइकन को प्रस करना मत भूलिएगा तकि ऐसे ही नए वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे बहले अप तक पहुच जाए दो थेक्ट यू